नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। आपको बता दें कि इन दिनों jitan ram manjhi सबसे ज्यादा चर्चे में है और कहा जाए तो विवादों में है। जिस तरह से jitan ram manjhi बिहार को लेकर, बिहार सरकार को लेकर, बिहार में शराबबंदी को लेकर अपना बोलबाला जारी रखे, कहीं ना कहीं ये jitan ram manjhi के लिए खतरे की घंटी बज सकती है। जिस तरह से बिहार के मुख्यमंत्री कईयों बार मंच से जनता को संबोधित करते समय बातों का ऐलान करते हैं कि बिहार में शराबबंदी है, लेकिन अभी जो तमाम खुलासे किए जा रहे, कहा जाए तो मंत्रिमंडल के ही लोग खुलासे करते हैं कि अब शराबबंदी को लेकर जो बयान आती है वो कहीं ना कहीं गलत साबित होती है, क्योंकि इस शराबबंदी में सबसे ज्यादा कोई चपेट में आता है तो वो है गरीब वर्ग के लोग। वहीं कई तमाम के वर्ग के लोग शराब का सेवन करते हैं और पकड़ा जाने पर 500 या 200 के रुपए देकर वो छूट जाते हैं। हालांकि इस तरह से बड़ा दावा करते हैं, लेकिन jitan ram manjhi का जो बयान है आए दिन वो गरीबों को लेकर के उनका साफ तौर पे कहना है कि शराबबंदी को लेकर के जो सरकार ऐलाने करती है, शराबबंदी को लेकर दावे करती है, वो साफ तौर पे गलत है, क्योंकि इस शराबबंदी में सबसे ज्यादा गरीब वर्ग के लोगों के साथ ठगी की जाती है, उन्हें पकड़ा जाता है अगर वो थोड़ी सी भी शराब का सेवन कर ले। और वही देर रात बैठे जो बड़े वर्ग के लोग शराब पीते हैं उन्हें कुछ नहीं होता है, चाहे पार्टी हो, बैचलर पार्टी हो या फिर शादी का ही समारोह क्यों ना हो, बिना शराब के नहीं जमती है पार्टी। और यही नहीं, अब jitan ram manjhi ने ये भी बात कह दी है कि मैं खुद शराब पीता हूं, मुझे आज तक कोई नहीं पकड़ा है। अब इसके बाद कहा जाए तो बिहार की सियासी गलियारों में अब हड़कंप मच गई है। कई नेताओं के बयान सामने आने लगे, कई नेताओं का कहना है साफ तौर पे कि जब मंत्री खुद अपने मुंह से स्वीकार करते हैं कि वो शराब का सेवन करते हैं और उन्हें पकड़ने वाला कोई नहीं है, तो इससे जल्द कार्रवाई की जानी चाहिए, उन्हें जल्द जेल में हिरासत में ले लेनी चाहिए। इतना ही नहीं, ऐसे तमाम मुद्दों को लेकर के जो बिहार में इस तरह के सियासी मामले गर्म हुए हैं, आइए हम आपके बीच साझा करते हैं। आपको बता दें, बिहार में शराबबंदी को लेकर एक बार फिर सियासत तेज हो गई है। केंद्रीय मंत्री jitan ram manjhi शराबबंदी लेकर बराबर सवाल उठाते रहते हैं। एक बार फिर उन्होंने शुक्रवार को इसको लेकर बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि हम सभी जब रात में शराब पीते हैं तो नहीं पकड़ा जाता है, बात साफ है कि दोहरी नीति है। जी हां, ऐसा नहीं होना चाहिए। वहीं उन्होंने आगे ये भी कहा कि 4 से 5 लाख गरीब तबके के लोग अब तक जेल जा चुके हैं। और jitan ram manjhi ने कहा कि हमने ही nitish kumar से आग्रह किया था कि इसकी समीक्षा करें, तो पहली बार समीक्षा हुई, एक बार फिर शराबबंदी पर समीक्षा होनी चाहिए।
हम शराबबंदी के पक्षधर हैं, लेकिन जिस तरीके से यह कानून लागू है वह गलत है। आगे उन्होंने कहा कि शराबबंदी कानून के बारे में हम हमेशा कहते रहते हैं, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। हम सबने मिलकर शराबबंदी कानून बनाया है, हम इसे बुरा क्यों कहेंगे? लेकिन इसके कामकाज के अनियमितता है। गरीब लोग भी अगर थोड़ा सा शराब पीते हैं तो उन्हें जेल भेज दिया जाता है और हजारों लाखों लीटर शराब की तस्करी करने वाले छूट रहे हैं। वहीं केंद्रीय मंत्री कहा ने शराबबंदी मामले में तीन बार समीक्षा की है, इसके लिए सीएम Nitish को धन्यवाद देता हूं और मेरा कहना है कि चौथी बार भी समीक्षा करनी चाहिए। Nitish kumar एक यथार्थवादी व्यक्ति है, वह इन मामलों को गंभीरता से ले कि इनमें कितने गरीब प्रताड़ित है। करीब साढ़े चार लाख गरीब लोग विभिन्न प्रकार के मामलों में जेल में बंद है। ऐसा नहीं होना चाहिए, इस पर संज्ञान होना चाहिए। तो जैसा कि अभी आपने साफ तौर पे सुना कि jitan ram manjhi ने क्या कुछ बड़ी बातें कही। उनका साफ तौर पे कहना है कि चार से पांच लाख गरीब इस चपेट में आते हैं। हालांकि वो शराब का सेवन भले ही ज्यादा नहीं करते हैं और जो लाखों तादादों में शराब की तस्करी करते हैं वो छूट जाते हैं और इसमें फंसने का कार्य कोई करता है तो वो होता है गरीब वर्ग के लोग। यानी साफ तौर पर उनका कहना है कि सीएम nitish kumar जो कानून बनाए हैं उस कानून के तहत उन्हें हर वर्ग के लोगों पर ध्यान देनी चाहिए। और रहा बात शराबबंदी के कानून की, तो ये कानून हम सब साथ मिलकर बनाए थे और अगर ये कानून की अनियमितता को कहीं ना कहीं डगमगाता है तो इस पे nitish kumar को दोबारा समीक्षा करनी चाहिए। हालांकि कई बार nitish kumar इस पे समीक्षा की है और यही कारण रहता है कि nitish kumar महिलाओं के बीच में भी बने रहते हैं। अगर nitish kumar को सबसे ज्यादा वोट महिलाओं को मिलता है तो उसके पीछे का मेन कारण शराबबंदी है, क्योंकि आए दिन महिलाओं का कंप्लेन होता है कि उनके पति देर रात शराब का सेवन करके घर आते हैं और फिर मारपीट और कलह जैसे घर में माहौल बना देते हैं। तो कहीं ना कहीं सीएम Nitish इन मुद्दों को नजर रखते हुए शराबबंदी का ऐलान किया था, लेकिन अब शराबबंदी होने से कहीं ना कहीं कहा जाए तो मेन जो तस्करी वाले लोग हैं वो बच जाते हैं। वो शराबबंदी के नाम पे पीठ पीछे कई तस्करी करते हैं और इसमें कोई फंसने का या फिर कहा जाए तो इस जाल में कोई फंसता है तो वो है गरीब वर्ग के लोग। और यही jitan ram manjhi ने अपनी जुबान में कह दिए। jitan ram manjhi उसे घुमाकर खुद पर बोल दिए। उनका साफ तौर पे कहना था कि मैं भी शराब पीता हूं देर रात, मुझे कोई पकड़ने वाला नहीं है और वही मेरे बगल में गरीब शराब पिएगा तो उसे लोग उठा कर ले जाएंगे। यानी कहीं ना कहीं jitan ram manjhi Nitish सरकार के फैसले और कानून पर ही जोरदार हमला बोले हैं और ऐसा वो बार-बार आग्रह करते हैं nitish kumar से कि इसकी समीक्षा होनी चाहिए और फिर से इस पे कड़ी प्रावधान के साथ जांच होनी चाहिए। तो तब तक के लिए इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।